Hello friends, welcome to abhipedia. My name is M S Hussain और आज मैं आपके पास आया हूँ NABARD grade A के Phase 2 Exam के रिगार्डिंग बात करने के लिए। सबसे पहले तो कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा उन बच्चों का जिनका Phase 1 क्लियर हुआ है और जो आपके Phase 2 में एग्ज़ाम देने वाले हैं। लेकिन अभी आपकी जर्नी ख़त्म नहीं हुई है, अभी स्टार्ट हुई है। आपको पता है कि Phase 1 जो है वो क्वालिफाइंग था और Phase 2 और इंटरव्यू के मार्क्स से आपका जो है रिजल्ट फाइनल होगा। तो आपको अभी से ही Phase 2 पे बहुत फोकस करनी पड़ेगी क्योंकि सबसे ज़्यादा जो मार्क्स है वो आपके Phase 2 में है और इसी में आपको थोड़ी बढ़त बना के चलनी पड़ेगी ताकि आप इंटरव्यू के भरोसे ना रहो। ठीक है, तो इसके लिए अगर हम लोग बात करें Phase 2 के बारे में तो तीन सब दो सब्जेक्ट तीन सब्जेक्ट उसमें पूछे जाते हैं जिसमें दो पेपर होते हैं। अब पेपर टू पेपर जो Phase 2 की बात करें तो पेपर 1 जो है वो क्या है आपका इंग्लिश है, English Descriptive 100 मार्क्स का। और आपके Phase 2 क्या है, सॉरी पेपर 2 क्या है, पेपर 2 में ARD और ESI है जिसमें 50% ऑब्जेक्टिव है, 50% डिस्क्रिप्टिव है। अब 50 मार्क्स का आपका हो जाएगा और ARD, सॉरी डिस्क्रिप्टिव और 50% 50 मार्क्स का ऑब्जेक्टिव। यानी अगर हम लोग डिस्क्रिप्टिव की पार्ट देखें Phase 2 में तो आपके 150 मार्क्स का जो है वो क्या हो जाता है, डिस्क्रिप्टिव पार्ट होता है। और 50 मतलब 25% जो होता है यानी 50 मार्क्स का जो है वो क्या हो जाता है, वो आपका ऑब्जेक्टिव पार्ट है। अब यहाँ पे एक बात मैं बता दूं आपको कि अगर हम लोग English Descriptive की बात करें और हटा दें और अगर हम लोग ARD और ESI की बात करें ऑब्जेक्टिव प्लस डिस्क्रिप्टिव की, तो वहाँ पे देखिए आपने ARD आपने और ESI Phase 1 में पढ़ा है, पूरी अच्छे से तैयारी है। आपको क्या करना पड़ेगा अब यहाँ पे, यहाँ पे सिर्फ तैयारी करनी पड़ेगी आपको टाइपिंग की, डिस्क्रिप्टिव की। ठीक है, तो टाइपिंग की तैयारी करनी पड़ेगी, टेस्ट सीरीज के लगाने पड़ेंगे कि किस टाइप से आप क्वेश्चन को दे सकते हो कि यहाँ ऑब्जेक्टिव हट चुका है, ऑब्जेक्टिव है 50%, लेकिन 50% के लिए आपको डिस्क्रिप्टिव के क्वेश्चंस देखने पड़ेंगे किस टाइप से आप उसके आंसर करते हो। और यहाँ पे पेन पेपर मोड नहीं है, यहाँ पे आपके कीबोर्ड मोड है, तो बिल्कुल उसी टाइप से आपको तैयारी करनी पड़ेगी। और English Descriptive की भी वैसे ही अप्रोच है, जैसे कि कंप्रीहेंशन आपने पढ़ा वहाँ पे, लेकिन यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्टिव कंप्रीहेंशन होगा। उसके बाद और क्या होगा, एसे राइटिंग होगी, लेटर राइटिंग होगा, प्रेसे राइटिंग होगी। ठीक है, अब यहाँ पे जब देखते हैं हम लोग तो कि डिस्क्रिप्टिव के ऊपर ही हमारा सारा का सारा खेल है, डिस्क्रिप्टिव के ऊपर सबसे ज़्यादा खेल है। अब इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। और प्रैक्टिस कैसे करनी पड़ेगी, टेस्ट सीरीज के थ्रू। देखिए abhipedia आप लोगों को यही चीज़ें को मद्देनजर रखते हुए abhipedia आप लोगों के लिए टेस्ट सीरीज लेकर आया है, डिस्क्रिप्टिव के अलग अलग टेस्ट सीरीज लेकर आया है। और बिल्कुल exam oriented interface, exam oriented आपके क्वेश्चंस, सब कुछ बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड और पूरा एग्जाम का एक माहौल आपको क्रिएट करके देता है। आप वहां से प्रिपरेशन कीजिए, आपको मतलब बहुत ज़्यादा हेल्प होता है, क्योंकि हमारा जो ट्रेंड आते चल रहा है, हम लोग बिल्कुल आपको एग्जाम ओरिएंटेड देते हैं ताकि आपको एग्जाम में कोई दिक्कत ना आए। और मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ, और जितने भी हमारे टेस्ट सीरीज हैं उसका लिंक मैं हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगा, वहाँ से आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। बाकी मैं यहाँ पे भी दिखा देता हूँ, क्योंकि आपको जो हमारा जो पोर्टल है वो यहाँ पे खुला हुआ है और हमारा ऐप भी है, लेकिन आपको ज़्यादा फायदा क्या करेगा कि पोर्टल के थ्रू दीजिए, क्योंकि आपको लैपटॉप में देना है, कंप्यूटर में देना है, तो कंप्यूटर में आपको पोर्टल ही खुलेगा। तो पोर्टल में कैसे आप जाके हमारे टेस्ट सीरीज को देख सकते हो, आज मैं उस क्वेश्चन भी दिखाऊंगा, इंटरफेस भी दिखाऊंगा, आप अच्छे से देखिए और उसका फ़ायदा लीजिए। सबसे पहले आपको क्या करना है, गूगल पे जाना है abhipedia dot Abhimanyu dot com. वैसे तो मैंने टेस्ट सीरीज़ के जितने भी लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगा इस वीडियो के, वहाँ पे जाके आप देख सकते हो, ठीक है। वैसे और ऑरली मैं बता रहा हूँ, गूगल पे सर्च करना है abhipedia dot Abhimanyu dot com. वहाँ पे सर्च जैसे ही करोगे आपको हमारा अभिपीडिया का पोर्टल पेज खुल जाता है, ठीक है। उसके बाद जाना है आपको चूज़ एग्जाम पे। चूज़ एग्जाम पे देखिए यहाँ पे रेगुलेटरी बॉडीज़ है, यहाँ पे देखिए आपको नाबार्ड असिस्टेंट मैनेजर, ठीक है, यहाँ पे क्लिक करना है आपको। जैसे ही क्लिक करोगे नाबार्ड के जो हमारा पोर्टल पेज है वो खुल जाता है। उसके बाद थोड़ा सा नीचे जाओगे, यहाँ पे देखिए यहाँ पे हमारे सब्सक्रिप्शन है, वीडियो कोर्सेज हैं, यहाँ पे आपको देखो टेस्ट सीरीज है और माइक्रो कोर्सेज है। तो हमें जाना किसमें है, टेस्ट सीरीज में। देखिए टेस्ट सीरीज में हम लोग जब जाएंगे तो डिफरेंट टाइप के टेस्ट सीरीज मिल जाएंगे आपको। आप देखिए कितने टाइप के टेस्ट सीरीज मिलते हैं। सिर्फ फेज टू के बारे में अगर हम लोग बात करते हैं, देखो फेज टू का मेन्स का Complete Teat Series, जिसमें आपको English Descriptive भी है, A R D E S I descriptive भी है और A R D E S I objective भी है, ठीक है, ये भी मिल जाता है। इसके बाद देखिए अगर आप सिर्फ नाबार्ड के E S I A R D की ऑब्जेक्टिव टेस्ट सीरीज चाहते हो तो वो भी मिल जाता है, ठीक है। उसके बाद अगर सिर्फ चाहते हो आपकी नाबार्ड इंग्लिश के सिर्फ Descriptive Test Series हो तो वो भी मिल जाता है, यहाँ पे भी है। अगर आप चाहते हो नाबार्ड ई एस आई और ए आर डी के डिस्क्रिप्टिव मुझे लेना है तो वो भी मिल जाता है। चलिए अब देखते हैं हम लोग इस क्वेश्चन को, क्वेश्चन के पैटर्न को देखते हैं और फिर उसके इंटरफेस को देखते हैं, ठीक है। इस तरह टेस्ट सीरीज हमारा शुरू हो जाता है और बिल्कुल रीजनेबल प्राइस पे एट हंड्रेड के ऊपर, ठीक है। और आपको मैं बता दूं कि आप जो क्वेश्चन लिखते हो वो भी मैं बताऊंगा किस टाइप से आपका होगा, ठीक है। इसके बाद देखिए ये टेस्ट है, टेस्ट आपने स्टार्ट किया, ये टेस्ट स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको यस करना जो कंडीशन है, चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्ट। ये क्वेश्चन आ गया। अब जैसे क्वेश्चन, क्वेश्चन कैसा होता है हमारा कि जो एग्जाम पैटर्न है ए आर डी और ई एस आई का कि पंद्रह, दो दो क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है पंद्रह मार्क्स के और दो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं आपके टेन मार्क्स के। तो यहाँ पे देखिए फिफ्टीन मार्क्स है, यहाँ पे तीन क्वेश्चन दिया हुआ है जिसमें से दो अटेम्प्ट करने हैं आपको। अटेम्प्ट करना है तो यहाँ पे आपको बस लिखना है क्या, अटेम्प्ट वाला, ठीक है। यहाँ पे क्लिक here to attempt करेंगे, जैसे ही क्लिक here to attempt करेंगे यहाँ पे कीबोर्ड आ जाता है। अब इसमें से जो क्वेश्चन भी आप लिखते हो ना उसका question number of question, question ये कर देंगे। मान लो कि नंबर वन, फर्स्ट क्वेश्चन को मैं आंसर कर रहा हूँ तो यहाँ पे करेंगे वन, ठीक है, और डॉट दे देंगे और फिर अपना आंसर हम अपना लिखना चालू कर देंगे, ठीक है। उसके बाद फिर हम लोग अगर दूसरे क्वेश्चन या फिर तीसरे क्वेश्चन को जाते हैं तो हम लोग क्या करेंगे, एंटर मारेंगे और फिर तीसरे का आंसर करेंगे। तो यहाँ पे थ्री डॉट और यहाँ पे अपना आंसर टाइप करेंगे। तो बिल्कुल आपको बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड इसी तरह का इंटरफेस वहाँ पे भी मिलेगा आपको, यहाँ पे भी टाइप कर सकते हो और बिल्कुल प्रैक्टिस कर सकते हो। और ये जो क्वेश्चन का आंसर लिखते हो आप ना, इसका इवैल्यूएशन आपके एक्सपर्ट फैकल्टी करेंगे। विद इन 72 आवर्स के अंदर आपको इसके इवैल्यूएशन मिलता है, इसका क्या-क्या दिक्कतें हैं वो आपको बताई जाती हैं, आपके कितने मार्क्स मिलेंगे जिस हिसाब से आपने लिखा है उस हिसाब से कितने मार्क्स आपके बनते हैं वो भी आपको दिया जाएगा। कुछ सुधार करने की ज़रूरत है वो भी आपको बताया जाएगा कि हाँ भाई आपको इस टाइप से आंसर लिखना है, ये इसमें ये ये गलतियाँ हैं, वो सारे फीडबैक आपको फिर मिलते हैं 72 आवर्स के अंदर।
ठीक है, तो बस आपको फिर इसमें ये करना है और फिर चले जाना है दूसरे क्वेश्चन पे। दूसरे क्वेश्चन यहाँ पे जाओगे तो दूसरे क्वेश्चन में आपको फिर वहाँ पे भी तीन ऑप्शन मिलेंगे और वहाँ पे भी आपका जाके आंसर टाइप कर सकते हो। तो बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड है। अगर मैं इस जितने भी टेस्ट सीरीज है हमारा सबका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगा, वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। बाकी अगर कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे डायरेक्टली कॉल कर सकते हो seven eight three triple seven three six five one पे, और मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हो। ठीक है, तो all the best for your preparation, thank you and बने रहिए abhipedia के साथ और अपना सिलेक्शंस को सिक्योर कीजिए। Thank you.